हेलो, आप सभी को मेरे नमस्कार, मैसेफ खालिद, लेक्चर एलेक्ट्रोनिक्स फॉम जीपीसी पाली हमारा आज का टॉपिक है कैपिसिटर कलर कोडिंग इसके अंदर हम देखेंगे किस तरह से हम कलर कोडिंग की टेबल को यूज करके कि प्लास्टिक फिल्म कैपिस्टर की वैलू को निकालते हैं और साथ ही हम देखेंगे सेरेबिक कैपिस्टर के बारे में भी जिनकी उपर कोडिंग की वैलू मार्किवी होती है और उस कोडिंग को यूज करके हम कैसे उसकी वैलू को निकालते हैं पर हम जालेंगे brief के अंदर capacitor होता क्या है हम जानते capacitor हमारे commonly used passive component है जिसका काम क्या होता है electrical energy को store करना साथ ही यह filter component भी काम आता है power supplies के अंदर जहांकि हमारा purpose क्या होता है कि हम AC voltage को convert करते हैं DC के अंदर तो में filtering के अंदर इसको हम काम में लेते हैं इसकी capacitor बोलते हैं इसकी value को हम नापते है as a capacitance और इसकी unit होती है वो होती है farads और इसकी तो smaller units होती है वो होती है millifarad, microfarad, nanofarad and picofarad इनको हम देखेंगे हमको आगे जब हम निकालेंगे इसकी value तो हमको depending on the value small है या बड़ी है उसके according हमको entire units के अंदर conversion करना पड़ता है तो उसका relation क्या होता है 1 millifarad is equal to 10 raise to power minus 3 farad, 1 microfarad is equal to 10 raise to power minus 6 farad, 1 nanofarad is equal to 10 raise to power minus 9 farad and 1 picofarad is equal to 10 raise to power minus 12 farad अब देखें हमारे concept दिखा रखता है para plate capacitance तो कमने पास में क्या होता है basically इसमें दो हम लेते हैं electors, upper one and the lower one और बीच में रखते हैं हम इसको dielectric इसको हम बोलता है para plate capacitor जिसकी value को हम represent करते है by c is equal to epsilon a over d a या हमें पे plates का overlapping area है और d या पे plates के बीच का जो distance है तो हम दखेंगे कि capacitance रहे है जो directly proportional to a है और inversely proportional to d है אז अब दखेंगे हम the fixed type के capacitance होता है वो हमारे पास में basically non-polarized और polarized capacitance होते हैं non-polarized के अंदर के आँगा कि आपको negative और positive polarity नहीं होगी circuit के अंदर हम उसको कैसे भी लगा सकते हैं बिना इसका orientation को consider किये होगे जब भी जो हमारे polarized capacitance है उनको हमको इसकी polarity होगी negative positive और इस polarity को consider करके ही हमको circuit के हिसाब से उसको positive negative देखकर उसको हमको लगाना पड़ेगा तो कुछ values की capacitance की value directly उसके mark की वी होती है फर एजम्ब हमारे little lighter capacitance capacitance है उसकी values पे directly mark की वी होगी mica capacitance, paper capacitance पे उनकी value लिखी वी होगी लेकिन हमारे जो basically यह होते हैं ceramic capacitance और plastic film capacitance उनकी उपर जनली उनकी value color coding से निकालनी होती है या किसी particular code से निकालनी होती है तो उसके लिए हम पढ़ेंगे capacitance color coding कैसे हम उसकी value को find out करते हैं यह दिखा रखिए है हमारे capacitance color coding उसमें वही color है जो हमारे resistance color coding के अंदर काम आते हैं पहला हमारा column है color उसमें हैं इसके अंदर brown, black, brown, red, orange, yellow, green, blue, violet, gray और white color इन सभी को हमने particular binary value assign कर रखा है 0, 1, 2, 3, 4 means black को 0, red को 1, brown को 1, red को 2, orange को 3, yellow को 4, green को 5, blue को 6, violet को 7, gray 8 and white 9 उसका जो हमारा next वाला column है वो है उसको हमागे multiplier column है उसके अंदर वो ही जो value होगी इसकी color की value उसको हम 10 raise to power कर देंगे फरेजम्ब ब्लैक की value 0 है तो 10 raise to power 0 कितना हो जाएगा 1, brown की value 1 है तो 10 raise to power 1 कितना होगा 10 हो जाएगा ऐसे कि हैं आकम सारी values को मागे निकाल सकते हैं अप्टो दा green, blue और जो हमारे gray और white उनका multiplier है हमारा 0.01 और 0.1 है इसके बाद next जो column है वो हमारा tolerance है tolerance भी मारे दो तरह की दिखा रखी है आपको जब उसकी value greater than 10 picofarad होगी उसकी values अलग है और जब उसकी capacitance की value 10 picofarad से अपने पास में smaller than होगी उसकी tolerance की values अलग है इसके अंदर हमारे पास में अब resistance से compare में दो additional values भी given हो सकती है temperature coefficient भी हो सकता है जो कि यहां पर colors के according उसकी value मार कर रखी है और next हमारे जो commonly use होते है working voltage जब यह हम capacitance को हम लगाएंगे circuit के अंदर उसका working voltage हमें पता होना चाहिए अगर suppose उसका voltage है 200 volt 250 volt तो हम इसको 250 volt तक ही काम में ले सकते हैं उससे ओपर के voltage के circuit में काम में लेने पर वह हमारा capacitance damage हो सकता है तो यह दिखा रखे हैं मैं पर एक्जामपल रेड के लिए working voltage है 250 volt आप देखेंगे यालो के लिए working voltage है 400 volt और इसी तरह से green के लिए हैं हमारे पास में 100 volt और blue के लिए है 630 volts अब आप देखा रखेंगे हमारे पास में कुछ अपने एक्जामपल लेकर देखते हैं plastic film capacitance के लिए कैसे इसकी value को हम निकालते हैं फर एक्जामपल हमारा पहला वाला केस है उसमें जो हमारा first color है वह हमारा yellow then violet then orange then white and then red तब स्की आप देखेंगे जो हमारे first और top से हम count करेंगे first और second जो जो color होंगे वह work करेंगे ऐसा first digit and second digit को हम पढ़ेंगे हम जो हमारा third color होगा उसको हम ऐसा multiply read करेंगे और उसके बाद next जो color होगा fourth one उसको हम लेंगे tolerance और जो last color हमारे हमारे होगा working voltage तो जैसे हम देखे टेबल देखी थी हमको उस column को हम refer करेंगे for example value को आप दिखा रखा है आप दिखेंगे color कौन से था yellow, violet, orange, white और red पहले दो colors है दौना digits है तो digit column में अगर आप जाएंगे तो yellow के लिए value कितनी होती है 4 and violet के लिए value होती है 7 तो कितना आएगा 47 थर्ड जो हमारा color है वो शो कर रहा है उसका multiplier तो आप देखेंगे multiply orange के लिए multiplier कितना था 10 raise to power 3 तो यह आप लिए रखेंगे 10 raise to power 3 और आगे के लगाएंगे अब working voltage 4th and 5th color को हम बाद में देखेंगे पहले हमने 1st 3 color यूज कि उसकी value को निकालने के लिए 47 इंटो 10 raise to power 3 और unit हमेशे लगाएंगे हम इसके अंदर picofarad अब इसको आप convert करेंगे तो आप देखेंगे 47 इंटो 10 raise to power 3 अब देख चुके है पिछे अभी picofarad की value कितनी होत होता है अपने पास में आप देखेंगे पीछे values के अंदर picofarad की value किती है आप देखेंगे 10 raise to power minus के 12 तो आप इसके उपर जाएंगे तो आप निकालता है तो आपने क्या किया picofarad 10 raise to power minus के 12 farad 47 इंटो 10 raise to power 3 और 10 raise to power minus के 12 मिला कि मन जाएंगे 10 raise to power minus के 9 farad इसको हमने bracket में लिखा हुआ है और पीछे हम देख चुके हैं और पहले पह power minus 9 farad के लाता है नेनो farad तो कितना हो जाएगा 47 नेनो farad अब आगे जो दो नैस जो color है वो tolerance है और नेक्स जो value है वो उसकी working voltage है तो आप टेबल के अंदर जाएंगे tolerance के लिए हमारे पास में क्या है white के लिए white के लिए आप देखेंगे tolerance की plus minus 10% value है और एमें जो working voltage है red के लिए कितना है 250 volt तो आप देखेंगे इसके अंदर value कितनी हो जाएगे इसकी 47 नेनो farad plus minus 10% वाइट के लिए और working voltage लिए 250 volt तो इसकी value जाएगे 47 नेनो farad plus minus 10% टॉलरेंस कॉमा 250 वोल्ट इस तरह से इसकी वैलू को हम फाइंड आट करता है यूजिंग दा कलर कोडिंग टेबल के इसके इसके इंदर हमारे पास जो कलर है वो है रेड वायलेट येलो ग्रीव एंड येलो अगेन हमारे फर्स्ट और सेकिंड कलर है वो इसका डिजिट शो क करेंगे तो रेट की डिवैल्यू होती है टू एंड वालेट की होती है 7 तो 27 थर्ड जो हमारा है वो शो करता है multiplier और यलो के लिए multiplier की वैल्यू होती है 10 देस-2 पावर 4 तो 27 इंदो 10 देस-2 पावर 4 और यूनित कॉन से लगाते है मिन स्टार्टिंग में पीको फैर्ड ना अब इसको आपो convert करना है suitable unit के अंदर तो आपने 27 इंटो इसको आपने 10 से multiply किया और 10 से minus 1 लगा दिया तो कोई change नहीं आएगा और 10 दिस्टो पावर माइनस के 8 farad तो यह multiply होके बन जाएगा 27 इंटो 0 दो जाएगा 270 और value कितने हो जाएगा आपने बास में 10 की पावर माइनस के 1 और माइनस के मिलाके बन जाएगा 10 की पावर माइनस के 9 तो कितना हो जाएगा नैनो फैरड तो 27 इंटो 10 27 नैनो फैरड अब जाएंगे इसका tolerance एड इसकी वरकिंग वोल्टेज ना अब देखेंगे इसका हम tolerance green green के tolerance कितना होता है आप टे तो येलो के लिए आप देखेंगे टेबल के येलो के लिए हमारा वोल्टेज के इतना है 400 वोल्ट तो हमारे बास जाएंगे इसके उंपर आप तो कि वेक्वल कितने हो जाएगे इसकी 27 नैनो फैरड प्लस green के लिए tolerance प्लस मानस 5% कॉमा और येलो के लिए वरकिंग वो काम करेंगे as a digit और उपगा third color होगा वो काम करेंगे as a multiplier तो इससे हमको मिलेगी value उसके बाद next जो color होगा top से लेके जो fourth color होगा वो शो करेगा उसकी tolerance और जो fifth color होगा वो शो करेगा उसका working voltage तो इस तरह से हम color coding table को use करके इन plastic, polystein, kapacitin वगरा की इसके value को हम निकाल सकते है next आप जाएंगे इसके अंदर हमारे पास commonly होता है ceramic capacitance, ceramic capacitance हमारे पास में कई shapes की होते हैं और जो most commonly हम काम में लेते हैं वो क्यालाते हैं ceramic disc capacitance आप देखेंगे इसकी different नमारे पर दिखा रखें diagram के अंदर इसकी जो जो value होती है coding form के अंदर हमको represent किया रखी होती है यह कभी-कभी इसकी value लिखी भी होती है सब हो यहां पर लिखा है point 22 इतका मतनब किया इसकी value है point 22 microfarad directly जब भी point लगा होगा means उसकी value हमको microfarad के अंदर given है लेकिन अगर generally इसकी value जो होती है coding form के अंदर given होती है और वहां से हमको इसकी value को find out करना होता है तो इसकी value कैसे निकालते हैं हम वो हम इसको एक बापिस दिखेंगे जिसे पहले हमारा case है उसके mark कितना का रखा है 104 तो कहा करेंगे आप जो first two digit है तो मैंने लिखा है इसके नहीं 1 और 0 जो हमारा third digit होगी वो काम करेगी ज़िए multiplier तो 10 raise to power 4 means 10 raise to power 4 लेंगे इसको और unit लगाएंगे इसके अंदर pico farad तो आप 10 into 10 raise to power 4 और pico कितना होता है 10 की power minus के 12 farad तो किल कितना हो जाएगा 10 raise to power 5 into 10 raise to power minus के 12 और farad इन दोनों को आप करेंगे आप एड़ करेंगे तो मैंने 10 की power minus के 12 को 2 part में break कर दिया 10 की पावर माइनस 6 यहां लिखा और 10 की पावर माइनस 6 फेरट को मैंने अलग ब्रैकेट में लिखा या है तो यह मिला कि जो 10 की पावर 5 और 10 की पावर माइनस 6 बन जाएंगे 10 की पावर माइनस के 1 और 10 की पावर माइनस 6 फेरट क्या होता है microfarad, तो value कितने हो जाएगी इसकी 0.1 microfarad, जब भी capacitance के उपर लिखा होगा 104, मतलब वो क्या show कर रहा है, value 0.1 microfarad, एक example all लेंगे हम, सब्सक्राइप नीचे देखे, second वाले में दिखा रखा है 224, में 224 लिखा हुआ है तो अगीन इसकी same procedure को follow करते हुए हम इसकी value को निकालेंगे first two digit को हमने रखा as it is 22, तो तो मैं third digit होगी, वो looking as a multiplier 10 raise to power 4, और आगे unit कौन से आएगी, picofarad तो 22 into 10 raise to power 4, और pico कितना होता है, 10 की power minus के 12 farad, तो 22 into, आप add करेंगे, तो 10 की power minus के 8 farad now minus 8 को हमने 2 part में break किया, 10 की power minus 2 and 10 की power minus 6, तो क्या होगा, हमने पास में 22 into 10 raise to power minus 2 बन जाएगा, 0.22 यह 0.22 और 10 की power minus 6, F बन जाएगा हमने पास से microfarad, तो इसकी value कितनी हो जाएगी, 0.22 microfarad, तो इस तरह से हमारे पास यह most commonly used components है, ceramic capacitance, और generally इनकी value जो होगी, इस तरह से coding form के अंदर given होगी, तो code को आपको consider करना है, और इस DA get procedure को हमने बताया आपको भी, इसके हिसाब से आपको इसकी value को find out करना है for example, हम देखा, 104 की value कितनी थी, 0.1 microfarad and 224 की value कितनी थी, 0.22 microfarads okay, thanks